Welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 8th के साइंस के कॉम्पिटेंसी एनहेंसमेंट प्लान की वीकली प्रैक्टिस शीट नंबर 1, जो कि रिलेटेड है crop production and management chapter से। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट अपलोड होता रहता है। तो बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन जो हमसे पूछा गया है वो है Sanjeev father was removing unwanted plant from his field. Sanjeev के पिताजी जो है वो खेत से अनवांटेड प्लांट जो है वो हटा रहे थे। अनवांटेड प्लांट्स को वीड्स कहा जाता है। Seeing this Sanjeev asked what is this process called. तो इसको देखते हुए संजीव ने कहा कि इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं। तो what would be his father's answer, तो उनके पिताजी का क्या आंसर रहा होगा, तो उस प्रोसेस को कहते हैं वीडिंग। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है which out of the following is a rabi crop. इसमें से कौन सा जो है वो रबी क्रॉप है, आंसर है मस्टर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which month kharif crops are cultivated. Kharif crop जो है उसको कब जो है वो उगाया जाता है, कल्टीवेट कब किया जाता है, तो आंसर है May to June. Next question है cultivators are use for, cultivators का इस्तेमाल जो है किसके लिए किया जाता है, प्लोइंग के लिए। ठीक है, पंजाबी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए इसके आंसर देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन का आंसर है नदीन कड़ना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 the answer है सरों, जो कि ऑप्शन नंबर 2 है। क्वेश्चन नंबर 3 मई ते जून। क्वेश्चन नंबर 4 हल चलाना। ठीक है, इसके बाद आ जाता है broadcasting is a method of. Next question, broadcasting किस तरीके का मेथड है, तो सोइंग ऑफ सीड, बीज बोने की प्रक्रिया है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है which one of the following crop does not require nitrogenous fertiliser. Nitrogenous fertiliser का इस्तेमाल इस क्रॉप में नहीं किया जाएगा, तो बेसिकली जो दालें होती है, लेग्यूम्स होता है, उसमें नहीं किया जाता। ठीक है, तो बीन्स जो है वो एक तरीके की दाल है, लेग्यूम क्रॉप है। अगला क्वेश्चन है winnowing is done with the help of, winnowing जो है वो किसकी मदद से किया जाता है, with the help of wind. ठीक है, अगला क्वेश्चन है which of the following system of irrigation is most suitable for uneven land. तो अगर जो है वो लैंड प्लेन नहीं है, अनइवन है, ठीक है, तो किस तरीके का इरिगेशन यानी कि सिंचाई की प्रक्रिया जो है वो सही रहेगी, स्प्रिंकलर सिस्टम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है leguminous crop enrich the soil with, जो लेग्यूमिनस क्रॉप्स होते हैं वो उस मिट्टी को किस चीज में रिच कर देते हैं, तो वो नाइट्रोजन में रिच कर देते हैं। ठीक है, और इसीलिए उसे नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर की जरूरत जो है वो नहीं होती। ठीक है, अगला क्वेश्चन है out of the following which is not a macronutrient. इसमें से कौन सा जो है वो मैक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है। ठीक है, तो मैक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है कौन सा, क्लोरीन।
अगला क्वेश्चन जो है वो पंजाबी मीडियम में है, पंजाबी मीडियम स्टूडेंट्स वालों के लिए आंसर देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बीज बीजन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर जो कि सेकंड ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ जो है उसका आंसर है पहला जो कि है दाला। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ इसमें फोर्थ ऑप्शन जो कि है हवा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट इसमें जो है वो थर्ड ऑप्शन जो कि है फुहारा प्रणाली। क्वेश्चन नंबर नाइन इसमें first option nitrogen. Question number tenth third option जो कि है क्लोरीन, ठीक है। Question number eleven, leaves of which plants are used to protect grain from insect. कौन सी प्लांट के पत्तियों का इस्तेमाल जो है वो अनाज को इंसेक्ट और माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बचाने के लिए किया जाता है, कीड़े मकोड़ों से बचाने के लिए किया जाता है, तो आंसर है नीम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है the process of loosening and turning of the soil. तो मिट्टी को लूज करना, ठीक है, और जो है उसको टर्न करना, इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है प्लोइंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है out of the following statement which one is incorrect regarding the chemical fertiliser. इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो केमिकल फर्टिलाइजर के लिए सही नहीं है, ठीक है। तो आंसर नंबर जो मतलब ऑप्शन नंबर फोर है कि ये जो है वो मिट्टी को नमी प्रदान करता है, ये गलत है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो कि है fungi in crop is controlled by the chemical. तो फसलों में फंगी जो है वो ना बढ़े, उसको कंट्रोल करने के लिए किस चीज का इस्तेमाल किया जाता है, फंगी साइड्स का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which of the following method can be used to separate healthy and viable seed from a heap of grains. तो अनाज के ढेर में से हेल्दी ग्रेन्स को अलग करने के लिए कौन सा तरीका जो है वो अपनाया जा सकता है, तो immersing the grains in water. तो अगर जब आप इमर्ज करोगे वाटर में ग्रेन को तो जो अच्छी, अच्छे तरीके के या हेल्दी सीड्स होंगे वो जो है वो मतलब कि डूब जाएँगे, और जो बेकार सीड्स होंगे जिन्होंने कीड़े मकोड़े ने खा लिया होगा वो तैरना शुरू हो जाएँगे, ठीक है। पंजाबी मीडियम वालों के लिए आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का सेकंड ऑप्शन नीम, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ ऑप्शन हल चलान, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टींथ जो है इसका जो है वो फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है, कि ये जो है वो बेसिकली, अ, मिट्टी को जो है वो नमी प्रदान करता है, ये गलत है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टींथ जो है इसमें जो है फंगिसाइड है, ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ है, ठीक है, उल्ली नाशक। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ जो है इसमें भी ऑप्शन नंबर फोर है, ठीक है, कि इनको जो है दाने अनु पानी विच पाके, ठीक है। तो बच्चों ये वीडियो हो जाती है हमारी यहीं पे खत्म। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। Thank you very much and all the best for your test. Bye bye.